नमस्कार, स्वागत है आपका Jansatta में। मैं कृष्णा शुक्ला लेकर आई हूँ आपके लिए खेल जगत की बड़ी खबरें। भारतीय टीम के कप्तान रोहित शर्मा ने सोमवार को साफ कर दिया कि श्रीलंका के खिलाफ गुवाहाटी में खेले जाने वाले पहले वनडे में रोहित शर्मा ने ईशान किशन को बाहर कर दिया है। उन्होंने साफ कर दिया है कि उनके साथ ओपनिंग shubhaman gill करेंगे, वहीं ईशान किशन बेंच पर बैठेंगे। रोहित के इस फैसले से फैन सहित कई पूर्व खिलाड़ी नाराज हैं। इन्हीं में से एक पूर्व तेज गेंदबाज Venkatesh Prasad ने नाराजगी जाहिर की है। Venkatesh Prasad ने कहा कि भारतीय टीम में प्रदर्शन को तवज्जो नहीं दी जा रही है क्योंकि दोहरा शतक जमाने वाले बल्लेबाज को बाहर बैठाया जा रहा है। बता दें कि ईशान किशन ने हाल ही में बांग्लादेश के खिलाफ तीसरे वनडे में रिकॉर्ड दोहरा शतक जमाया था। Venkatesh Prasad ने सिलसिलेवार ट्वीट करके रोहित शर्मा सहित भारतीय टीम प्रबंधन पर जमकर भड़ास निकाली है। भारतीय टीम के पूर्व भारतीय टीम के पूर्व गेंदबाज कोच Venkatesh Prasad ने रोहित शर्मा के प्रेस कॉन्फ्रेंस का वीडियो शेयर करते हुए पहला ट्वीट किया, स्पष्ट सोचे तो उस लड़के को मौका मिलना चाहिए था जिसने भारत के आखिरी वनडे में दोहरा शतक जमाया था। ये वो सीरीज थी जहां भारत के दो मैच और सीरीज में शिकस्त मिली। गिल के लिए दुनिया भर का समय है, लेकिन आपने ऐसे खिलाड़ी को बाहर किया जिसने दोहरा शतक जमाया था। प्रसाद ने साथ ही सुझाव दिया कि अगर गिल को खिलाना महत्वपूर्ण है तो फिर केएल राहुल को बाहर किया जा सकता था। उन्होंने अपने अगले ट्वीट में लिखा, अगर कोई गिल को खिलाने के लिए राजी हो जाता है तो हम उन्हें तीसरे नंबर पर भेज सकते हैं। ईशान किशन से विकेट कीपिंग कराकर केएल राहुल को बाहर बैठाया जा सकता था। भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व ऑलराउंडर Ajay Jadeja ने श्रीलंका के खिलाफ पहले एक दिवसीय मैच से पहले बड़ा बयान दिया है। तेरह एक दिव, तेरह एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मुकाबलों में भारत की कमान संभाल चुके Ajay Jadeja का कहना है कि टीम इंडिया में अभी वन वे ट्रैफिक है। दो एशियाई दिग्गजों के बीच पहले वनडे से पहले पूर्व भारतीय क्रिकेट भारतीय क्रिकेटर Ajay Jadeja ने प्लेइंग इलेवन में सात बल्लेबाजों को खिलाने की भारत की रणनीति पर चर्चा की। Ajay Jadeja ने सवाल उठाया कि आप क्या उम्मीद करते हैं कि रोहित शर्मा, विराट कोहली और सूर्यकुमार यादव जैसे बल्लेबाज रन नहीं बनाएं और सातवें नंबर का बैटर आकर स्कोर करे। पांच गेंदबाजों के बिना कोई मैच नहीं जीता जा सकता। रोहित शर्मा, केएल राहुल और विराट कोहली की वापसी करने वाली तिकड़ी भारत को श्रीलंका के खिलाफ एक दिवसीय श्रृंखला में भारी बढ़त दिला सकती है। इसका मतलब ये भी है कि भारतीय थिंक टैंक जब श्रीलंका के खिलाफ पहले वनडे में प्लेइंग इलेवन का चुनाव करेगा तो उसके पास ज्यादा विकल्प नहीं होंगे और उसे कठिन फैसले लेने पड़ेंगे। Ajay Jadeja ने कहा, यदि आपके रोहित शर्मा स्कोर नहीं कर सकते, विराट कोहली स्कोर नहीं कर सकते और सूर्य कुमार स्कोर नहीं कर सकते, तो क्या आपको लगता है कि सातवें नंबर का बल्लेबाज आएगा और स्कोर करेगा? सातवें नंबर का बल्लेबाज सिर्फ उम्मीद दे सकता है। पांच गेंदबाजों के बिना कोई टीम नहीं जीत सकती। आप आईपीएल देख लो, विश्व कप देख लो या कोई और फॉर्म।
भारत और श्रीलंका के बीच तिरुवनंतपुरम में होने वाले एक दिवसीय मैच के लिए टिकट की दरें बहुत अधिक होने पर आलोचना का सामना कर रहे केरल के खेल मंत्री बी अब्दुर्रहीम ने यह कहकर एक बड़ा विवाद खड़ा कर दिया है कि जो लोग इसे वहन नहीं कर सकते, उन्हें मैच देखने जाने की जरूरत नहीं है। खेल मंत्री वी अब्दुर्रहीम की ने से रविवार 8 जनवरी 2023 को जब पत्रकारों ने पूछा कि क्या सरकार दर्शकों से मनोरंजन का कर वसूलने के कथित फैसले को वापस लेने पर विचार करेगी तो उन्होंने विवादास्पद टिप्पणी की। अभी के लिए बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए बने रहिए Jansatta के साथ। धन्यवाद।